नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का उत्कर्ष परिवार में। आज एक विशेष टॉपिक पर हम चर्चा करेंगे, नाम है उसका food fortification, खाद्य फोर्टिफिकेशन। क्या है फोर्टिफिकेशन? किन किन फसलों में हम खाद्य फसलों में फोर्टिफिकेशन तकनीक का प्रयोग कर रहे हैं और इसके लाभ क्या है, इन सारी बातों की डिटेल में हम चर्चा करने वाले हैं। खाद्य फोर्टिफिकेशन या food fortification से अगर हम आशय की बात करें यहां पर, तो आप देखेंगे कि इससे आशय है कि खाद्य पदार्थों में आवश्यक सूक्ष्म पोषक तत्वों की मात्रा को बढ़ाना। कई सारे ऐसे सूक्ष्म पोषक तत्व होते हैं जो हमारे शरीर के लिए अति आवश्यक हैं। अगर उनकी इफिशियंसी हो जाए, कमी हो जाए, तो कई सारी बीमारियों से हम ग्रसित हो सकते हैं, जिनके स्रोत भी लिमिटेड हैं, या हम कहें कि उन प्रॉपर स्रोत तक हमारी पहुंच उतनी नहीं होती है जितनी होनी चाहिए, जिसके कारण से उनकी शरीर में कमी हो जाती है अक्सर। और खास करके वह लोग जिनको पोषक तत्व उचित मात्रा में उपलब्ध नहीं है, कुपोषण के शिकार हैं, उनमें सुधार के लिए food fortification एक बेहतर विकल्प हो सकता है। फोर्टिफिकेशन का जो उद्देश्य है भोजन की पोषक गुणवत्ता में सुधार करना और स्वास्थ्य के समक्ष जो न्यूनतम जोखिम है के साथ लोक स्वास्थ्य प्रदान करना, क्योंकि एक स्वस्थ लोगों से ही स्वस्थ देश का निर्माण हो सकता है, स्वस्थ समाज का निर्माण हो सकता है। पहले स्वास्थ्य सबके लिए प्राथमिक है, सभी का स्वस्थ रहना जरूरी है। सबसे पहले उद्देश्य था कि सबको भोजन उपलब्ध कराना। अब भोजन के साथ साथ हम अपने उन पोषक तत्वों पर भी ध्यान दे रहे हैं कि जिनकी अनुपस्थिति में तमाम प्रकार के डिसऑर्डर, विकार, डिजीज हमारे बॉडी में उत्पन्न होते हैं। जैसे सबसे अच्छा food fortification का एग्जाम्पल अगर हम लें तो आयोडीन युक्त नमक के लिए फोर्टी, जो food fortification विधि है वह सबसे ज़्यादा उपयुक्त साबित हुई है। आज देश का लगभग 75% तक के लोग हैं कि जो आयोडीन युक्त नमक का प्रयोग कर रहे हैं। आयोडीन एक पोषक तत्व है सूक्ष्म मात्रा में जिसकी आवश्यकता होती है हमारे विभिन्न प्रकार की मेटाबॉलिक क्रियाओं को संचालित करने के लिए, खास करके जो हमारी थायराइड ग्लैंड है उसके लिए तो वह बहुत ज़्यादा जरूरी है। और उसके द्वारा जो थायराइड ग्लैंड से थायरॉक्सिन हार्मोन निकलता है, जिसको हम लोगों ने पढ़ा है कि इसको हम अंतःस्रावी तंत्र का पेसमेकर कहते हैं। मतलब कहने का है कि सभी जो हमारी ग्रंथियां हैं उनको स्टिमुलेट करना, उनको सक्रिय करना, जिससे वह विभिन्न प्रकार के हार्मोन को स-, निकाल सके और जो हमारी विभिन्न क्रियाओं का नियंत्रण और समन्वय कर सके। तो आयोडीन युक्त नमक फोर्टिफिकेशन में सर्वाधिक उपयुक्त साबित हुआ है।
इसके अतिरिक्त अगर हम बात करें तो गेहूं के आटे में विटामिन बी वन, थायमीन का मिलाया जाना, आयरन या जिंक का मिश्रण भी food fortification का एक बेहतर एग्जाम्पल हो सकता है। इसके अलावा देखेंगे कि कुकिंग ऑयल, जो हम तेल का इस्तेमाल करते हैं अपने भोजन में, या चीनी में अगर हम विटामिन ए रेटिनॉल को मिला दें तो यह भी food fortification का बेहतर विकल्प हो सकता है। क्यों? क्योंकि यह कुछ खाद्य पदार्थ ऐसे हैं जहां तक पहुंच लगभग लोगों की होती है और इनके माध्यम से हम तमाम वह सूक्ष्म पोषक तत्व जिनकी बात बॉडी में हमारी इफिशियंसी रहती है उसकी आपूर्ति हम कर सकते हैं या सुनिश्चित कर सकते हैं। food fortification को फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड रेगुलेशन 2018 के तहत विनियमित किया गया। सरकार के एक आप देखेंगे अध्यादेश जिसको हम कहेंगे फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड रेगुलेशन 2018 के तहत इसको विनियमित किया जाता है, जिसमें एक स्टैंडर्ड, एक मानक तय किया गया कि किन सूक्ष्म पोषक तत्वों को हम मिला सकते हैं या किनको एक प्राथमिक रूप से हमको उसमें करना चाहिए। जैसे चावल फोर्टिफिकेशन, एक राइस फोर्टिफिकेशन या चावल फोर्टिफिकेशन एक बेहतर विकल्प के रूप में सामने आया है, क्योंकि चावल दुनिया की सबसे बड़ी खाद्य फसल है, केवल भारत की नहीं पूरी दुनिया की सबसे बड़ी खाद्य फसल है। कम से कम चावल की उपलब्धता आप देखेंगे कि लगभग लोगों तक उपलब्ध है या यहां पर पहुंचाया जा सकता है। तो चावल फोर्टिफिकेशन, चावल में क्या करना, आयरन को मिलाना, क्योंकि आयरन की कमी से हीमोग्लोबिन की कमी होती है और एनीमिया उत्पन्न होता है। फोलिक एसिड और विटामिन बी ट्वेल्व जैसे सूक्ष्म पोषक तत्व को बढ़ाने की प्रक्रिया, फोलिक एसिड ग्रुप मतलब बी नाइन की मात्रा भी बढ़ जाए, इसमें चावल के माध्यम से आयरन की भी आपूर्ति हो जाए और विटामिन बी ट्वेल्व साइनोकोबालामिन, जो यह तीनों बातें हैं वह एनीमिया को ठीक करने के लिए जरूरी होती है या एनीमिया ना हो इसके लिए आवश्यक या सूक्ष्म पोषक तत्व होते हैं, तो इसको फोर्टिफिकेशन की विधि से बढ़ा सकते हैं। अब देखेंगे कि राइस फोर्टिफिकेशन सबसे बड़े रूप में आया है सामने, या फोर्टिफिकेशन का एक बेहतर विकल्प सामने आया है, जिसमें हम इसके लाभ क्या हो सकते हैं कि कुपोषण और एनीमिया से या लड़ने में सबसे अधिक मददगार हो सकता है। हमने कहा कि चावल दुनिया की सबसे बड़ी खाद्य फसल है और या ज्यादातर लोगों तक इसकी पहुंच है, आसानी से इसको पहुंचाया जा सकता है और उसके माध्यम से अगर हम फोर्टिफिकेशन विधि का प्रयोग करके सूक्ष्म पोषक तत्व उन तक पहुंचा दें तो कई सारे से एनीमिया हुआ या जो गर्भ में पल रहा बच्चा है उसका समुचित विकास हुआ, इन सारी चीजों को हम ठीक कर सकते हैं। जैसे ग्वाइटर, घेघा रोग, मस्तिष्क क्षति से हम बचाव में इसको मददगार हो सकता है, जो भ्रूण व नवजात स्वास्थ्य में सुधार कर नवजात शिशु के विकास में भी सहायता कर सकते हैं। अगर मां के अंदर उपलब्ध होगा, मां के भोजन में उपलब्ध होगा तो मां का शरीर स्वस्थ होगा तो उसके गर्भ में पलने वाला बच्चा भी स्वस्थ हो सकता है।
सूक्ष्म पोषक तत्वों की कमी से में यह पूर्ति का काम करेगा, जो एक तरह से हिडन हंगर के समाधान में भी यह सहायता कर सकता है। तो हम कहें कि तकनीकी का एक बड़ा या रूप है food fortification, जिसमें हम कई फसलों के माध्यम से फोर्टिफिकेशन करके तमाम प्रकार के सूक्ष्म पोषक तत्व को हम बॉडी में पहुंचा सकते हैं और कुपोषण से बच सकते हैं या कुपोषण से होने वाले हानियों से भी हम बच सकते हैं, जिसमें राइस फोर्टिफिकेशन एक काफ़ी बेहतर विकल्प के रूप में हमारे सामने आया है। तो ये आज महत्वपूर्ण टॉपिक में हमने इसके बारे में आपको बताया है। Thank you, नमस्कार।